आज जानेंगे हिंदी दिवस के बारे में, ये कब, कैसे और क्यों मनाया जाता है, पहली बार कब मनाया गया था और इसको मनाया जाना इतना महत्वपूर्ण क्यों है आज के युग में। भारत देश विविधताओं का देश है। यहाँ अनेक धर्म और भाषाओं का समागम है। यही समागम है जिससे भारत की राजभाषा को लेकर बहुत ज़्यादा असमंजस पैदा हुए। हिंदी भाषा विश्व की प्राचीनतम और सरल भाषाओं में से एक है और सबसे ज़्यादा विश्व में बोले जाने वाली भाषाओं में ये तीसरे स्थान पर आती है। इतिहास को देखें तो पहले कार्यालयों में जब भारत आज़ाद नहीं हुआ था तब की बात है, उस समय अंग्रेज़ी भाषा ही प्रचलन में थी कार्यालयों में। आज़ादी के बाद अंग्रेज़ी और हिंदी को नए राष्ट्र की भाषा चुना गया। भारतीय संविधान के भाग सत्रह के अध्याय की धारा 343 में बताया गया है कि संघ की राजभाषा हिंदी लिपि देवनागरी ही होगी और अंक अंतर्राष्ट्रीय होंगे। हिंदी भाषा को आधिकारिक रूप से राजभाषा का दर्जा 14 सितंबर 1949 को दिया गया। पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने हिंदी के महत्व को देखते हुए 14 सितंबर 1953 से हर वर्ष हिंदी दिवस मनाने का निर्णय लिया। साथ में गांधी जी ने भी इसको जनमानस की भाषा कहा था। 14 सितंबर को बोहार राजेंद्र सिम्हा जी का जन्मदिवस भी होता है। इन्होंने हिंदी भाषा को बढ़ावा देने में बहुत बड़ा योगदान दिया था। कह सकते हैं कि इसी के रूप में ये दिवस मनाया जाने लगा। आज के युग में इसके अस्तित्व को खोने का डर है, जिसे ज़िंदा रखने के लिए और भारत में इसके महत्व को बढ़ावा देने के लिए इसे बहुत उत्साह से मनाया जाना हर साल बहुत ज़रूरी है, ताकि हम अपनी जड़ों से बिछड़े नहीं। हमें अपनी इस भाषा पे गर्व होना चाहिए, ना कि हमें इसे हीन भावना से देखना चाहिए कि जो लोग हिंदी में बात करते हैं उनको हीन भावना से देखा जाए और जो लोग अंग्रेज़ी में बात करते हैं उनको बहुत सम्मान दिया जाए। इस भाषा का मान बढ़ाए रखने के लिए, बनाए रखने के लिए इस दिवस को मनाना बहुत आवश्यक है। इसका बहुत ज़्यादा महत्व हो चुका है आज। ये दिवस हर साल मनाया जाता है, जगह जगह पे बड़े उत्साह के साथ मनाया जाता है। जगह जगह पर कई सारे कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं, चाहे वो कार्यालय हों, चाहे वो बच्चों के स्कूल हों या फिर कॉलेज हों। इसको महत्व, इसके महत्व को बताने के लिए, हर दिल में इसको जगाए रखने के लिए ये कार्यक्रम किए जाते हैं और हमेशा किए जाते रहेंगे। तो हमें गर्व होना चाहिए हमें हिंदी भाषी होने पर अपने।
इसी के साथ मैं आशा करती हूँ कि हम सब, आप सब, ये हमारा कर्तव्य है अपनी धरोहर को बचाए रखना, जिसके लिए हम ज़िम्मेदार हैं। तो हम इस कर्तव्य को पूरे अच्छे से निभाएँगे। आशा करती हूँ ये वीडियो आपके काम आएगी और अगर आई हो तो इसको आगे भी बढ़ा दीजिएगा। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।